नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक स्क्रीनर की मदद से देखेंगे कि कौन से स्टॉक है जो पोटेंशियल एक ब्रेकआउट दे सकते हैं, या तो अभी ब्रेकआउट दिया है और आगे उसको कंटिन्यूएशन हो सकता है। ऐसे स्टॉक हमें कुछ अलग क्राइटेरिया के हिसाब से, जैसे कि अगर हो हो चुका है 200 डेज मूविंग एवरेज, 200 डेज के हाई के पास है, मूविंग एवरेज के ऊपर है, या तो फिर कह सकते हैं वॉल्यूम ब्रेकआउट है, कंसोलिडेशन ब्रेकआउट है, या तो रेंज ब्रेकआउट है। ऐसे सब मिला के हम एक स्क्रीनर की मदद लेंगे। आज हम इसमें यूज़ करेंगे चार्टिंग का वेबसाइट, जहां पे मेरा कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मुझे ये अच्छा लगा तो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो अगर पसंद आता है, कंटेंट अच्छा लगता है तो दोस्तों कमेंट किया करो, उससे एक अच्छा सा मोटिवेशन मिलता है मुझे, जो आपके साथ में कुछ नया शेयर करने में मुझे अच्छा लगता है। तो अभी शुरुआत करते हैं हम सीधा यहाँ पे चार्टिंग की वेबसाइट से, जहाँ पे आप देख सकते हो ये जो स्क्रीनर है इसका नाम है पोटेंशियल ब्रेकआउट। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो आप बाद में भी देख सकते हो। पहले समझ लो कि इसमें कैसे ट्रेड करना है, किसको अवॉइड करना है, और इसमें आपको खुद को अगर अमेंड करना है तो आप कैसे कर सकते हो। इसका जो जिन्होंने बनाया है उनका जो क्राइटेरिया है ये क्या है कि जो स्टॉक है 200 डेज का जो हाई है उससे 5% दूर है, पिछले 30 दिन में कंसोलिडेशन किया है और वॉल्यूम जो ब्रेकआउट है वो 50 के ऊपर है। ये सब को मिला के उन्होंने एक स्क्रीनर बनाया है और जैसे ही आप रन कर, करते हो यहाँ पे आपको ये स्टॉक्स यहाँ पे मिल जाएंगे, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक तो नेम आएगा, परसेंटेज आएगा, प्राइस एंड वॉल्यूम। तो इसमें अगर आप देखते हो तो फर्स्ट जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, पहला है स्टाइलम, जिसका अगर वॉल्यूम आप देखोगे तो वॉल्यूम भी इंक्रीज हुआ है, कंसोलिडेशन हुआ है और इसका ब्रेकआउट भी हुआ है। इसका जो यहाँ पे प्रीवियस हाई था जिसको इसने ऑलरेडी ब्रेकआउट दे दिया है। तो अगर आपको कोई स्टॉक देखना होता है तो आप एक चीज़ कर सकते हो कि आपको यहाँ पे वॉल्यूम से एक बार एक फ़िल्टर कर देना, जितना हायर वॉल्यूम होगा उतना आपके लिए अच्छा होगा। मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसको आप कैसे ऐड कर सकते हो कि आपको जो लोअर वॉल्यूम है वो भी निकल जाएगा। तो हमारा जैसे यहाँ पे एक एन टी यू सी फर्स्ट है, तो एन टी यू सी को अगर आप देखते हो तो इसका जो हाई है वो है करीबन 166, जिससे अभी 5% हम दूर है, कंसोलिडेशन हो रहा है। तो इसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो ये इसका कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट हुआ है, तो आप इसको यहाँ पे एक फर्दर अपमूव के लिए सिलेक्ट कर सकते हो ये स्टॉक जो आपको नेक्स्ट अपमूव देगा 10% के आसपास। सेकंड चीज़ आप क्या कर सकते हो यहाँ पे, कि अगर कोई भी स्टॉक यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है सिक्स परसेंट यानी कोई भी फोर परसेंट से ऊपर है, आप इसको अवॉइड करना, क्योंकि क्या होता है वो ऑलरेडी बढ़ चुका होता है। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि अगर यहाँ पे जिन्होंने बनाया है कि फाइव परसेंट है, पर मुझे टेन परसेंट लेना है, यानी कि ये जितने भी कैश में ये स्टॉक है टू हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज से दस परसेंट दूर है, मुझे वो स्टॉक चाहिए। तो मैं यहाँ पे वन ज़ीरो करके रन करता हूँ, तो आप देखोगे काफ़ी सारे स्टॉक आ जाएंगे अभी कि इतने सारे स्टॉक है जो टेन परसेंट यहाँ से अभी दूर है। जैसे मैं ये क्लिक करता हूँ भारत फॉर्ज, तो भारत फॉर्ज आप देखोगे यहाँ पे ऑलरेडी इसने ब्रेकआउट के बाद मूव दे चुका है, तो मैं इसको अभी अवॉइड करूँगा। नेक्स्ट ढूंढते हैं हम कि इसके बाद में कौन सा आ रहा है, तो आ रहा है यहाँ पे हम देखते हैं पावर ग्रिड। पावर ग्रिड का यहाँ पे जो हाई है वो 248 है, कंसोलिडेशन काफ़ी अच्छा हो चुका है, ब्रेकआउट अभी यहाँ पे दिया है, तो ऐसे स्टॉक को हम ध्यान में रखेंगे फॉर 10% मूव हमें यहाँ पे मिल सकता है 248। अब दूसरा चेंजेस क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे आप देख सकोगे यहाँ पे जो प्राइस है 92 है, 177 है, और इसका जो वॉल्यूम है वो यहाँ पे मुझे चाहिए 15 लाख से ज़्यादा। मैं क्या करूँगा यहाँ पे फर्स्ट तो ये मैं चेंज कर दूंगा 200, सेकंड में यहाँ पे एक ऐड करूँगा, वॉल्यूम लूँगा, लेटेस्ट वॉल्यूम ग्रेटर देन मेरा नंबर, यहाँ पे जो नंबर है उसको मैं चेंज करके कर दूंगा 15 लाख। ये मैंने दो चेंजेस यहाँ पे किया है। अब मैं रन करता हूँ इसको, तो आप जैसे देखोगे कि जो पूरा लंबा लिस्ट था वो कम हो चुका है अभी, और मेरे सामने आ गए ओनली इतने स्टॉक्स। तो इसमें से मुझे ढूंढना है कि मैं कौन से स्टॉक ले सकता हूँ। जैसे ये अपोलो टायर है, वन परसेंट बढ़ा हुआ है पर उसका वॉल्यूम काफ़ी अच्छा है, तो उसको देख सकते हैं। जैसे क्लिक करते हो आपको यहाँ पे मिल जाएगा ये स्टॉक। यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट हुआ, ये दोजी कैंडल बना है, तो आप इसको ध्यान में रख सकते हो क्योंकि जैसे ये ब्रेकआउट यहाँ से देगा फर्दर ऊपर जा सकता है। फिर आपको नीचे देखने को मिल रहा है कि मज, मझगांव डॉक भी है, तो वैसे क्लिक करके देख, लास्ट इसका हाई था 341, जो यहाँ से 10% और दूर है। ये लास्ट टाइम का इसका जो दो रजिस्टेंस था, कंसोलिडेशन यहाँ पे हुआ, ब्रेकआउट अभी हुआ है, तो मझगांव डॉक को आप ध्यान में रख सकते हो फॉर द 341 टारगेट। तो इस तरह से आप खुद का यहाँ पे अमेंडमेंट कर सकते हो। जैसे कि अभी यहाँ पे कैश है, यानी कैश के जितने स्टॉक्स है वो सबको ये स्कैन करेगा। मुझे चाहिए खाली फ्यूचर, तो मैं यहाँ पे फ्यूचर किया, रन किया, तो आप देखोगे उसमें से भी आप कम हो गया स्टॉक्स। कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं मैं तो निफ्टी 50 का ही ट्रेड करता हूँ, तो वो निफ्टी 50 करके करेंगे तो उनके लिए दो स्टॉक हो गए। इस हिसाब से आप खुद का यहाँ पे स्कैनर कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you, take care, bye bye.